नमस्कार, कैसे हैं आप? एक देश, एक विधान, एक संविधान, किसी भी संप्रभुता संपन्न राष्ट्र का ये बेसिक स्ट्रक्चर है। लेकिन आज़ादी के 75 साल बाद भी इस देश में एक जैसा कानून नागरिकों पर लागू नहीं हो सका। इस देश का विभाजन मजहब के आधार पर हुआ, मुसलमानों के लिए पाकिस्तान बना, लेकिन मुसलमानों के दबाव में ही नेहरू ने इस देश को एक जैसा कानून नहीं लागू होने दिया। संविधान निर्माता कहे जाने वाले बाबा साहब अंबेडकर समेत तमाम लोग चाहते थे कि इस देश में एक जैसा कानून बने, एक जैसा विधान हो, लेकिन नेहरू इस पर अडिग थे और उनका मानना था कि यदि एक जैसा कानून के नाम पर कुछ ऐसा UCC जैसा कुछ बनाया गया तो मुसलमान विद्रोह कर देंगे। कांग्रेस यह एजेंडा तब भी लागू रखी जब इस देश में फिल्मों के कलाकार अपने नाम हिंदू रख लिया करते थे। यूसुफ खान, दिलीप कुमार कहा करते, कहा कहे जाते थे। मधुबाला समेत तमाम कई ऐसे उदाहरण हैं। इसलिए क्योंकि इस देश में सन इकहत्तर से पहले इस तरह की बात कि UCC लागू हो जाएगा तो विद्रोह हो जाएगा, कल्पना से परे था। फिर भी यह साजिश कैसे चली, अब वह साजिश उग्र रूप धारण कर चुका हुआ है। जी, भारत के प्रधानमंत्री narendra modi ने अभी हाल ही में जब कहा इस देश में एक जैसा कानून लागू होना चाहिए, 27 जून को प्रधानमंत्री मोदी ने ठसक के साथ कहा था कि कॉमन सिविल कोड इस देश के लिए जरूरी है। प्रधानमंत्री के इस बोल पर हंगामा मच गया।
आजकल हम देख रहे हैं कि यूनिफॉर्म सिविल कोड के नाम पर ऐसे लोगों को भड़काने का काम हो रहा है। आप मुझे बताइए, एक घर में परिवार के एक सदस्य के लिए एक कानून हो, परिवार के दूसरे सदस्य के लिए दूसरा कानून हो, तो क्या वो घर चल पाएगा क्या? कभी भी चल पाएगा क्या?
फिर ऐसी दोहरी व्यवस्था से देश कैसे चल पाएगा? हमें याद रखना है कि भारत के संविधान में भी नागरिकों के समान अधिकार की बात कही गई है। साथियों, ये लोग हम पर आरोप लगाते हैं, लेकिन सच ये है कि यही लोग मुसलमान मुसलमान करते हैं। अगर ये मुसलमानों के सही मायने में हितैषी होते तो अधिकांश परिवार मेरे मुस्लिम भाई बहन शिक्षा में पीछे न रहते, रोजगार में पीछे न रहते, मुसीबत की जिंदगी जीने के लिए मजबूत नहीं रहते। और सुप्रीम कोर्ट ने बार बार कहा है, सुप्रीम कोर्ट डंडा मारती है, कह रही है कॉमन सिविल कोड लाओ, लेकिन ये वोट बैंक के भूखे लोग।
जी, जो ही प्रधानमंत्री ने यह बात कही कि इस देश में अब एक जैसा कानून होगा, मुल्ला मौलवी ही मैदान में नहीं आए, कांग्रेस उन्हें प्रवोक करने लगी। पर्सनल बोर्ड ने उत्पात मचाना शुरू कर दिया और यहां तक कह दिया कि इस देश में अब तो शरिया कानून लागू होगा। मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड अब यह कह रहा है कि इस देश में हर जिले में हम अब शरिया कानून लागू करेंगे। इस उत्पात के बीच केरल के गवर्नर सामने आए हैं, आरिफ़ मोहम्मद खान। आरिफ़ मोहम्मद खान ने इस षड्यंत्र की हवा निकाल दी है और कहा है कि ये जो अफवाह फैलाया जा रहा है ये ढोंग है, इस देश में एक जैसा कानून ही लागू होना चाहिए। आरिफ़ मोहम्मद खान ने मुल्ला मौलवियों के उस षड्यंत्र की हवा निकालते हुए कहा कि ऐसा नहीं है कि तुम अब शादी में सात फेरे लगाने लगोगे। दरअसल षड्यंत्र यही किया जा रहा है कि मुसलमानों पर थोपा जाएगा हिंदुओं का लॉ। आरिफ़ मोहम्मद खान उसी भ्रम को दूर कर रहे हैं।
आज All India Muslim Personal Law Board Uniform Civil Code के मुद्दे पर चर्चा करने के लिए वर्चुअली मीटिंग की, जिसमें बोर्ड ने लोगों से UCC का विरोध करने की अपील की है। दरअसल प्रधानमंत्री मोदी ने 27 जून को भोपाल में देश भर में UCC जल्द लागू करने की वकालत की थी। उन्होंने कहा था कि यूनिफॉर्म सिविल कोड पर लोगों को भड़काया जा रहा है। एक घर दो कानूनों से नहीं चल सकता। bjp यह भ्रम दूर करेगी।
वहीं केरल गवर्नर आरिफ मोहम्मद खान का कहना है कि 40 साल बाद पीढ़ियां pm मोदी को तीन तलाक खत्म करने के लिए याद करेंगी। तीन तलाक खत्म होने के बाद से मुस्लिमों में ट्रिपल तलाक के मामलों में पंचानवे फीसदी की कमी आई है। साथ ही बोले कि इस्लामी कानून भेदभाव करते हैं, नब्बे फीसदी कानूनों का कुरान से कोई लेना देना नहीं है। UCC लागू करने के बाद अगर दो महिलाएं समान परिस्थितियों में कोर्ट जाती हैं तो कोर्ट उनसे उनका धर्म नहीं पूछेगा, बल्कि समान रूप से न्याय करेगा, जिसे पाना हर नागरिक का हक है। यूनिफॉर्म सिविल कोड यह बात सुनिश्चित करेगा।
जी, आरिफ मोहम्मद खान ये कह रहे हैं कि कॉमन सिविल कोड लागू होने से सबसे ज्यादा फायदा मुसलमानों को होगा। यह बात अंबेडकर भी कहा करते थे, लेकिन नेहरू ये जानते थे कि मुसलमानों का वोट थोक में मिलता है, मुसलमानों को जितना भ्रम में रखे रहोगे उतना फायदा होगा। आरिफ मोहम्मद खान ने एक बार प्रधानमंत्री नरसिम्हा राव के बारे में कहा था। उन्होंने कहा था कि prime minister नरसिम्हा राव के बाद पास वो गए और उन्होंने कहा कि मुसलमानों के लिए जो अलग कानून है उसके कारण कई घाटे मुसलमानों को हो रहे हैं। बकौल आरिफ मोहम्मद खान, प्रधानमंत्री ने उन्हें कहा जो लोग गटर में रहना चाहते हैं उन्हें गटर से मत निकालो। तो क्या prime minister मोदी मुसलमानों को गटर से निकालने, निकालने की जिद में हैं और उनके संग आरिफ मोहम्मद खान हैं? आरिफ मोहम्मद खान ने आंकड़े पेश करते हुए कहा कि जब से ट्रिपल तलाक लागू हुआ है पंचानवे प्रतिशत केस जो है महिलाओं के को इसका फायदा हुआ है। आरिफ मोहम्मद खान कह रहे हैं न्याय करते वक्त धर्म नहीं पूछा जाना चाहिए और यही होगा। दरअसल UCC लागू होने के बाद हिंदू महिला या फिर मुस्लिम महिला, क्रिश्चियन महिला या सिख महिला, उन सब के ऊपर एक जैसा कानून लागू होगा। मतलब उनके ऊपर अत्याचार रुकेगा, पारिवारिक विवाद का मामला एक जैसा होगा। किसी की धार्मिक आस्था पर एकाकी बात नहीं कही गई है। षड्यंत्र यही हो रहा है कि कॉमन सिविल कोड से तुम्हारे धार्मिक मामले में विच्छेद किया जाएगा। अब पर्सनल बोर्ड के षड्यंत्र को आप देखिए, उस पर कांग्रेस के बोल को देखिए, लगातार यही साजिश रची जा रही है। दरअसल शाहबानो केस से पहले आरिफ मोहम्मद खान राजीव गांधी सरकार में मंत्री हुआ करते थे। सुप्रीम कोर्ट ने एक इसी UCC के तहत यह कहा कि शाहबानो नामक एक बूढ़ी महिला जिसे तीन बार तलाक कह के उसके पति ने छोड़ दिया, गुजारा भत्ता तक भी नहीं दिया। सुप्रीम कोर्ट ने तब रूल बनाया कि यह गुजारा भत्ता का अधिकार मुस्लिम महिलाओं को भी है। राजीव गांधी की प्रचंड बहुमत की सरकार ने उस समय में सुप्रीम कोर्ट के उस आदेश को बदल दिया और उसके बाद जो हुआ वह देश ने जाना। अक्सर आरिफ मोहम्मद खान कहते हैं कि राजीव के उस फैसले ने कांग्रेस के लिए तबाही लाई और ये तुष्टीकरण वो अपने नाना से भी ज्यादा करने लगे और इसी की परिणति आज देश भुगत रहा है। तो सवाल यह है कि prime minister मोदी ने आरिफ मोहम्मद खान जैसे कांग्रेसी को, जो सालों तक समर्पित कांग्रेसी थे, उन्हें अपने पाले में क्यों लाया, उन्हें केरल का गवर्नर क्यों बनाया? आरिफ मोहम्मद खान की विद्वता के बारे में माना जाता है कि भारत में सबसे प्रकांड मुस्लिम विद्वानों में से एक हैं, जिन्हें गीता और कुरान पर समान पकड़ है। तो क्या विद्रोह करने के षड्यंत्र के बीच आरिफ मोहम्मद खान एक ढाल के रूप में सामने आएंगे? कॉमन सिविल कोड के उस भ्रम को दूर कर पाएंगे जिसका षड्यंत्र रचा जा रहा है? अलग-अलग मुल्ले मौलवियों के बयान आजकल वायरल हो रहे हैं, जिसमें उकसाया जा रहा है मुसलमानों को। इस बीच में एक वीडियो और वायरल हो रहा है, वह बहुत चालाकी से उकसावे को तो वर्तमान में रोक रहा है, लेकिन यह समझा रहा है कि मुसलमान ही क्यों उग्र हो रहे हैं। दरअसल इस वीडियो को समझना इसलिए जरूरी है कि इस देश में अलग-अलग पंथ हैं। मजहब के नाम पर मुसलमानों के लिए तो अलग देश बना, लेकिन इस देश में इस कॉमन सिविल कोड से ईसाइयों को उतने उतना विरोध क्यों नहीं है? जैन, महावीर धर्म, बौद्ध धर्म, पारसियों को या फिर सिखों को, ईसाइयों को क्यों इसका विरोध नहीं है? तभी खेल समझ में आता है कि थोक में पड़ने वाले इस वोट के माध्यम से मुसलमानों को उसके हक से ही रोका जा रहा है। आंकड़े बताते हैं कि मोदी सरकार के दौर में मुसलमानों के दिन ही बदले हैं, लेकिन फिर भी ये कौन सा षड्यंत्र है जिसके कारण UCC पर जिहादी साजिश रची जा रही है? आरिफ मोहम्मद खान खुलकर सामने आए हैं, वो भ्रम दूर कर रहे हैं कि ये कॉमन सिविल कोड मुसलमानों की धार्मिक आस्था पर किसी ढंग का चोट नहीं है, ये दरअसल एक सामाजिक कुरीतियों को दूर करने का प्रयास है। वैसे मोदी ने ठान लिया है तो मानेंगे नहीं। मोदी खुद कह रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने UCC कई बार लागू करने के लिए कहा। एक बार फिर से सुनिए prime minister मोदी ने सुप्रीम कोर्ट के लिए क्या कहा था।
आजकल हम देख रहे हैं कि यूनिफॉर्म सिविल कोड के नाम पर ऐसे लोगों को भड़काने का काम हो रहा है। आप मुझे बताइए, एक घर में परिवार के एक सदस्य के लिए एक कानून हो, परिवार के दूसरे सदस्य के लिए दूसरा कानून हो, तो क्या वो घर चल पाएगा क्या? कभी भी चल पाएगा क्या? फिर ऐसी दोहरी व्यवस्था से देश कैसे चल पाएगा? हमें याद रखना है कि भारत के संविधान में भी नागरिकों के समान अधिकार की बात कही गई है। साथियों, ये लोग हम पर आरोप लगाते हैं, लेकिन सच ये है कि यही लोग मुसलमान मुसलमान करते हैं। अगर ये मुसलमानों के सही मायने में हितैषी होते तो अधिकांश परिवार मेरे मुस्लिम भाई बहन शिक्षा में पीछे न रहते, रोजगार में पीछे न रहते, मुसीबत की जिंदगी जीने के लिए मजबूत नहीं रहते। और सुप्रीम कोर्ट ने बार-बार कहा है, सुप्रीम कोर्ट डंडा मारती है, कह रही है कॉमन सिविल कोड लाओ।
तो क्या सुप्रीम कोर्ट फिर से सीए और किसान कानून समेत 370 की तरह कुंडली मारकर UCC पर बैठ जाएगा, या फिर कॉमन सिविल कोड 2024 से पहले लागू होगा? अब ये लागू हो या ना हो, इस देश का एक बड़ा चुनावी मुद्दा बन गया है। तो क्या ये सिर्फ चुनावी मुद्दा रहेगा या जमीन पर उतरेगा? क्या लगातार एक भ्रम के द्वारा एक वोट बैंक को धार्मिक भावनाएं भड़का करके यूं ही उकसाया जाता रहेगा और इस दो देश की जमीन को कमजोर किया जाता रहेगा? दरअसल कई बार सवाल यह उठता है कि क्या यूसी से UCC से हिंदू वर्ग क्यों खुश हैं, कट्टर हिंदू क्यों खुश हैं? उन्हें कई बार लगता है कि इससे मुसलमानों के हक पर रोक लगेगा, वो चार चार शादियां करते हैं, इस पर रोक लगेगा। जबकि कई बौद्धिक मुस्लिम कहते हैं कि आपने अपने आस पड़ोस में कितनी पुरुषों को देखा है कि वो चार चार शादियां करते हैं। मामला सिर्फ इसका भी नहीं है, ये तर्क महत्वपूर्ण है, लेकिन मामला यह भी है कि चार शादियां, दो शादियां के लालच में लोग इस्लाम कबूल करते हैं। धर्मेंद्र समेत कई ऐसे लोग हैं जिसके उदाहरण हैं कि उन्होंने वो हिंदू रहते हुए दूसरी शादी नहीं कर सकते थे, इसीलिए कागजी तौर पर वो मुसलमान बन गए। ऐसे कई उदाहरण हैं कि शादी के लालच में या कुछ और लालच में लोगों ने अपना पंथ बदला है। कॉमन सिविल कोड लागू होते सबसे बड़ा चोट धर्मांतरण को होगा, सबसे बड़ा चोट लव जिहाद पर होगा।
तो क्या कट्टर मुल्ला मौलवी उसी एजेंडे के तहत, हलाला की चाह के तहत इसे लागू नहीं होने देना चाहते हैं? और मोदी के आरिफ़ मोहम्मद खान उसके लिए हथियार बनकर सामने आए हैं। ये देखना दिलचस्प होगा कि 2024 के चुनाव से पहले UCC कितना बड़ा हथियार विपक्ष के लिए बनता है या फिर narendra modi की सरकार के लिए, क्योंकि चुनावी मुद्दा तो बनेगा ज़रूर। बहुत बहुत धन्यवाद।